स्टापलस के नामी शो नामकरण में यूतो दरश को हो कई बड़े ट्विस्ट एंड टॉन्स देखने को मिल रहे हैं जी हाँ, क्योंकि चूही कि मौत के बाद यह सारे रजाम लग जाता है अपनी के ओपर जिसके बाद अपनी भी यह सब कुछ सुनकर चौक जाती है और वो अली के साथ भागने का प्लैन भी बनाती है लेकिन उसी वक्त नील रोक लेता है अपनी को जिसके बाद आपने देखा, यह कैसे नील कर लेता है अपनी ही पतनी हमारा मतलब है अपनी को गिरफतार और नहीं को पूरी कर पाता है विद्यूत की शर्थ जिसके बाद आपने इभी देखा ये कैसे अपनी पहुच जाती है सालाखों के पीछे और अब आप दी सिरल के अगानेवल एपिसोड में देखेंगे ये कैसे एक बार फिर से आप सभी को दबंग अफतार अपनी का देखने को मिलेगा जहां इस बार अपनी जेल के अंदर ही लड़ती भी नज़राएगी लेकिन आपको बता दें किया बहुत यल अपनी होने वाली है जेल से रिहा जी हां एक लीरिंग अपसाइट की माने तो अब विद्यूत याने की अपनी का सबसे बड़ा दुश्मन अपनी को जेल से रिहा करवाता हो नज़राएगा और अपनी अपनी नेई जिंदगी की शुरुआत विद्यूत के साथ करती भी नज़राएगी लेकिन ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है क्या किर क्या है विद्यूत का अवनी की बेल कराने के पीछे का पूरा मकसद जाने के लिए बन रही हमारे साथ और साथी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टॉपनी जस्ट फर यू टॉपनीज से अमित की रिपोर्ट